नमस्कार, न्यूज़ टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला अब शुरू करते हैं। राजनगर थाना क्षेत्र के नवोदय चौक सिजुलता में सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि टाटा से किरीबुरू जा रही सिटीजन यात्री बस संख्या J H zero five B R five seven eight seven अनियंत्रित होकर दाहिनी ओर घूम गई।
बस पहले खंभे से टकराई और फिर 55 वर्षीय सुधाकर महाकुंड नामक साइकिल सवार को भी अपनी चपेट में ले लिया। साइकिल सवार का पैर घटनास्थल पर ही टूट गया। कई जगहों में गंभीर चोटें आई। वहीं यात्री बस चालक मौके से फरार हो गया। उसमें सवार सभी यात्री दूसरी बस से चले गए। स्थानीय लोगों ने 108 एंबुलेंस को सूचना दी, लेकिन 108 एंबुलेंस पहुंचने से पहले उसकी गंभीर हालत को देखते हुए उनके परिजन घायल को टीएमएच ले गए, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। राजनगर पुलिस भी घटनास्थल पर पहुंची और बस को अपने कब्जे में लेकर राजनगर थाना ले गई। मृतक का नाम सुधाकर महाकुंड बताया जा रहा है, जो बड़ा सिजुलता गांव का रहने वाला है। प्रतिदिन की तरह आज भी वह दूध पहुंचाने नवोदय विद्यालय जा रहा था। इसी दौरान सड़क पार करते समय अनियंत्रित बस ने ओवरटेक करने के चक्कर में टक्कर मार दिया।
All India Shuriken Shorin Ryu karate do federation की जिला इकाई की ओर से शहर के निमडी में एक दिवसीय कराटे प्रशिक्षण शिविर और ग्रेडिंग परीक्षा का आयोजन किया गया। इसमें चाईबासा और नौमुंडी के करीब 30 कराटेकारों ने हिस्सा लिया।
ग्रेडिंग परीक्षा का संचालन फेडरेशन के अध्यक्ष और मुख्य प्रशिक्षक संजय प्रसाद और कार्यकारी सचिव श्यामल दास द्वारा किया गया। इस दौरान उपाध्यक्ष नीतीश विश्वकर्मा और कोषाध्यक्ष जितेंद्र कुमार गुप्ता भी मौजूद रहे। ग्रेडिंग परीक्षा में 16 कराटेकार सफल रहे। सफल होने वाले प्रतिभागियों को उनके द्वारा अर्जित बेल्ट और प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। प्रार्थना विजयवर्गीय को ब्राउन बेल्ट, अभिनव विश्वकर्मा को green stripe belt, Shivam Kumar और सत्यम कुमार को green belt, master Abhishek Padia, Akshat Sharma, Himanshu Sonkar, Priyanshu Sonkar, Dipankar Bose, Shubhankar Bose, Varsha Sharma, Anisha Kumari Thakur और रिमझिम अग्रवाल को ऑरेंज बेल्ट, वैभव रानी ठाकुर और चातर अंगरिया को येलो स्ट्राइप बेल्ट और अंबिका कुमारी ठाकुर को येलो बेल्ट दिया गया है।
सिंहभूम जर्नलिस्ट एसोसिएशन की ओर से एसआर रुंगटा ग्रुप और चाईबासा विधायक दीपक बिरुआ के सौजन्य से आयोजित मीडिया कप क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन बिरसा मुंडा क्रिकेट स्टेडियम में किया गया, जिसमें टीम ए ने टीम बी को 10 रनों से हराकर खिताब पर कब्जा जमा लिया।
पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम ए ने निर्धारित 12 ओवर में तीन विकेट गंवाकर 117 रन बनाए। टीम ए की ओर से बल्लेबाजी करते हुए राजेश पति ने नौ चौके की मदद से सर्वाधिक 48 रन बनाए। सुकेश कुमार ने 22, मानस घोष ने 20, सुनील सिन्हा ने 12 और रमेश दास ने एक रन बनाया। टीम बी की ओर से गेंदबाजी करते हुए सुजीत, मौजम बिहारी और ऋषिकेश सिंह देव ने एक एक विकेट लिए। जवाबी पारी खेलने उतरी टीम बी ने शानदार खेल का प्रदर्शन किया, लेकिन निर्धारित 12 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर 107 रन ही बना सकी। टीम बी की ओर से बल्लेबाजी करते हुए चार चौका और एक छक्का की मदद से सुजीत कुमार ने सर्वाधिक 29 रन बनाए। दो चौकों की मदद से राजीव नैनम ने 22 रन बनाए। गौरी शंकर झा ने दो चौकों की मदद से 14 रन, राजीव सिंह ने 8 रन, उदय प्रताप सिंह ने 6 रन और ऋषिकेश सिंह देव ने दो रन बनाए। टीम ए की ओर से गेंदबाजी करते हुए राजेश पति ने तीन विकेट और सुनील सिन्हा ने एक विकेट झटके।
जनता की ओर से तालियाँ नहीं आ रही।
चाईबासा के विधायक दीपक बिरुआ ने दोनों टीमों के खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त करके और बल्लेबाजी करके मैच का उद्घाटन किया। पश्चिमी सिंहभूम के उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी, अपर उपायुक्त एजाज अनवर और सिंहभूम जर्नलिस्ट एसोसिएशन के संरक्षक और वरिष्ठ पत्रकार संतोष सुल्तानिया ने विजेता उप विजेता टीम को और मैन ऑफ द मैच रहे राजेश पति को सम्मानित किया।
अपना हेडे लेते हैं ज़्यादा।
पुरस्कार वितरण समारोह को संबोधित करते हुए उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी ने कहा कि हमारे जीवन में खेल का एक अलग महत्व है। रोजमर्रा की जिंदगी में हम इतने परेशान रहते हैं कि अपने लिए कुछ समय ही नहीं निकाल पाते हैं। हम चाहे किसी भी तरह का काम करते हों, लेकिन खेल हमें कुछ समय के लिए ऐसी अनुभूति देता है कि हम बाकी की दुनिया से कुछ क्षण के लिए दूर हो जाते हैं। खेल के दौरान हम बाकी सारी चीज़ों को भूल जाते हैं, इससे हमें मानसिक सुकून मिलता है। उन्होंने कहा कि इस तरह के आयोजन से आपसी सहयोग बढ़ता है। जीतना हारना कोई मायने नहीं रखता। दरअसल या तो हम जीते हैं या फिर सीखते हैं।
जीतना और हारना कोई महत्व नहीं रखता, क्योंकि सही मायने में आदमी या तो जीतता है या सीखता है। आदमी को यह परिकल्पना होनी चाहिए कि हमारी गलतियाँ कहाँ रही और उससे एक सीख लेना चाहिए। और हमें उम्मीद है कि इस तरह के निरंतर आयोजन से आपसी सहयोग सामंजस्य बना रहेगा और निश्चित रूप से हम लोग संयुक्त रूप से इस क्षेत्र के लिए कुछ कर सकेंगे। धन्यवाद।
अपर उपायुक्त एजाज अनवर ने कहा कि आज के मैच को देखकर चाइना गेट फिल्म की याद आ गई। आप सबने यह साबित कर दिया कि हड्डियाँ बूढ़ी होती है, जज्बात नहीं। उन्होंने कहा कि पत्रकार हर जगह सही समय पर उपस्थित रहते हैं। उनका काम एक अलग चुनौतीपूर्ण होता है, हालाँकि उनकी मेहनत सामने दिखाई नहीं देती है। अपर उपायुक्त ने बिरसा मुंडा क्रिकेट स्टेडियम के बेहतर रखरखाव के लिए पश्चिमी सिंहभूम जिला क्रिकेट एसोसिएशन की भी सराहना की। चाईबासा के एसडीपीओ दिलीप खलखो ने खिलाड़ियों का हौसला अफजाई की और आयोजन की सराहना की। उन्होंने कहा कि इस तरह का आयोजन हर महीने होना चाहिए ताकि पत्रकार भी अपने लिए कुछ समय निकाल सकें।
तो आज यहाँ उपस्थित सभी चाइना गेट की याद दिलाने वाले सभी पत्रकार बंधु, आपने ये साबित किया कि हड्डियाँ बूढ़ी होती है, जज्बात बूढ़े नहीं होते हैं। और इस तरह से चलता रहता है। पिछले दो साल से मैं यहाँ पर हूँ और हमने पाया है कि कोई मौका हो, हम लोग हर मौका को मैंने रह नहीं चाह पाते हैं, लेकिन पत्रकार वहाँ हर समय सही जगह पर सही समय पर पहुँचे रहते हैं। तो उनका एक अपना अलग तरह का की मेहनत होती है जो शायद लोगों को उभर कर सामने नहीं आता। और आज की जैसे कि सुल्तानिया जी ने अनुरोध किया है कि पत्रकार को भी फ्रंटलाइन वर्कर की तरह ट्रीट करना चाहिए। हम लोगों ने बहुत पहले ही एक प्रस्ताव भेजा है, एक पत्रकार और साथ में कोरोना काल में हमसे कंधा से कंधा मिलाकर काम करने वाले सभी मेडिकल शॉप्स के ओनर्स, मेडिकल शॉप्स में जितने कर्मचारी हैं, ये दो लोग लगातार काम कर रहे थे। बहुत सारे लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, लेकिन एक पत्रकार ग्रुप ही ऐसा था जो वर्क फ्रॉम होम नहीं कर पा रहा था और वो हमेशा से फ्रंट लाइन में ही था। तो मुझे लगता है कि ये सही डिमांड है, इसे भेजा जाना चाहिए। और मैं, हम लोगों ने एक प्रस्ताव पहले भेजा है, फिर से इसको दोबारा प्रस्ताव भेजेंगे हम लोग। इसकी मैं आपको बता रहा हूँ। रही बात ये एसोसिएशन ग्राउंड की, तो हम लोग पाते हैं कि झारखंड में बहुत कम डिस्ट्रिक्ट में एक आध को छोड़ दिया जाए जो बहुत टॉप क्लास का इंटरनेशनल लेवल का मैच है जहाँ होते हैं, वहाँ को छोड़ दिया जाए तो ऐसा ग्राउंड मेंटेन करके बहुत कम जगह पर रखा गया है। One of the best ground में चाईबासा का क्रिकेट एसोसिएशन का ग्राउंड देखने में मिलता है, हम लोग ऐसा पाते हैं वेल मेंटेन। तो इसके लिए यहाँ के जितने भी दुकानदार हैं, स्पेशली असीम कुमार सिंह जी, आप बधाई के पात्र हैं।
झारखंड यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के कार्यकारी अध्यक्ष राजीव नैनम ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि इस मैत्री क्रिकेट प्रतियोगिता के बहाने यहाँ के सभी पत्रकार एक साथ बैठते हैं, एक दूसरे से बात कर पाते हैं, खेलकूद के बाद एक नई ऊर्जा के साथ फिर अपने काम में जुट जाते हैं।
सिंहभूम जर्नलिस्ट एसोसिएशन के संरक्षक संतोष सुल्तानिया ने सभी पत्रकारों का हौसला अफजाई करते हुए कहा कि हार जीत तो लगी रहती है, हमारी शुभकामनाएँ दोनों टीमों के साथ हैं। उन्होंने जिला प्रशासन से आग्रह किया कि पत्रकारों को भी फ्रंटलाइन वर्कर्स की तरह सुविधाएँ दी जाए। कोविड 19 के दौर में पत्रकारों ने बढ़ चढ़कर अपनी ज़िम्मेदारी निभाई है। सिंहभूम जर्नलिस्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष गौरी शंकर झा ने धन्यवाद ज्ञापन किया। इस मौके पर सदर थाना प्रभारी निरंजन तिवारी, सिंहभूम जर्नलिस्ट एसोसिएशन के उपाध्यक्ष दिलीप बनर्जी, महासचिव राजेश पति, कोषाध्यक्ष उदय प्रताप सिंह, संतोष वर्मा, भागीरथी महतो, रामेंद्र सिन्हा, थॉमस सुंडी सहित अन्य लोग मौजूद रहे।
बंदगांव थाना के मुरुमबुरा गाँव में अवैध रूप से हो रहे पोस्ता की खेती को जिला पुलिस ने नष्ट कर दिया।
पुलिस अधीक्षक अजय लिंडा को जानकारी मिली कि बंदगांव थाना के मुरुमबुरा गाँव में अवैध रूप से पोस्ता की खेती हो रही है। जानकारी मिलने पर पुलिस अधीक्षक ने बंदगांव थाना प्रभारी के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया। गठित टीम जब मुरुमबुरा गाँव पहुँची तो देखा कि चार एकड़ की ज़मीन पर पोस्ता की खेती की जा रही है। गठित टीम ने पोस्ता को नष्ट करते हुए अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है।
मांगीलाल रुंगटा प्लस टू उच्च विद्यालय चाईबासा के सभागार में एसएलएमडब्ल्यू के अंतर्गत माहवारी स्वच्छता प्रबंधन पर जिला स्तरीय एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया।
कार्यशाला का आयोजन जिला शिक्षा पदाधिकारी नीरजा कुजूर की अध्यक्षता में हुई। कार्यशाला में ज़िले के चौरानवे शिक्षक उपस्थित थे। कार्यशाला में जिला प्रबंधक Neeraj Kumar Sinha, World Vision India के जिला प्रबंधक अमर राठौर ने स्वच्छता प्रबंधन पर चर्चा करते हुए महामारी स्वच्छता पर विशेष रूप से किशोरियों को इस संबंध में सही जानकारी देने और सभी विद्यालयों में माहवारी स्वच्छता प्रबंधन के लिए एमएचए लैब बनाने पर ज़ोर दिया। इसके साथ ही कार्यक्रम में ठोस और तरल कचरा का सही निष्पादन करना एवं स्वच्छ विद्यालय, स्वस्थ बच्चे के अंतर्गत स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के उनचालीस इंडिकेटर पर चर्चा की गई।
श्री श्री कांवरिया संघ चाईबासा की ओर से 11 मार्च 2021 को महाशिवरात्रि के अवसर पर शिव बारात और शिव पार्वती विवाह उत्सव का आयोजन किया जाएगा। इस अवसर पर कोविड 19 के नियमों का भी पालन किया जाएगा। शिव बारात शिवा तालाब से संध्या चार बजे निकाली जाएगी। रात्रि आठ बजे बारात सिद्धेश्वर मंदिर पहुंचेगी।
चक्रधरपुर में निसार अहमद पर गोली चलाने के आरोपी 29 वर्षीय राजेश महापात्रा को पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। आरोपी राजेश के पास से पुलिस ने देसी पिस्तौल, जिंदा कारतूस, मोबाइल और स्कूटी बरामद किया है।
चक्रधरपुर थाना के केंदो देवगांव निवासी निसार अहमद को शनिवार की संध्या दो अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर जख्मी कर दिया था। जख्मी निसार के बयान पर चक्रधरपुर पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज कर अनुसंधान शुरू कर दिया। चक्रधरपुर पुलिस ने गोली चलाने के एक आरोपी को 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपी ने सहयोगी का नाम बता दिया है। पुलिस दूसरे आरोपी की गिरफ्तारी के लिए छापामारी कर रही है। गिरफ्तार आरोपी राजेश महापात्रा सरायकेला खरसावां जिले के बड़ा गम्हरिया निवासी है। आरोपी ने गोली चलाने के कारणों का खुलासा नहीं किया है।
अभी के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।